नमस्कार सभी को। छठी क्लास की एक्सरसाइज करते हैं 8.4 जो डेसिमल्स दशमलव का जो हमारा चैप्टर है आठ, उसकी एक्सरसाइज है ये। Express as rupees using decimal. ये पैसे हैं, इनको डेसिमल में यूज़ करके रुपए बनाने इनके। पाँच पैसे हैं, पचहत्तर पैसे, बीस पैसे, पचास रुपये और नब्बे पैसे, सात सौ पच्चीस पैसे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, एक रुपये में कितने पैसे होते हैं? सौ पैसे होते हैं। तो इन सभी को सौ से डिवाइड कर देंगे तो डेसिमल यूज़ करके उसके रुपये बन जाएँगे। दूसरा भी इसी प्रकार से है, express as metre using decimal. ये सेंटीमीटर में है और मीटर में हमने इसको यूज़ करना है तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। One metre is equal to है सौ सेंटीमीटर। इन सभी को भी सौ से डिवाइड कर देंगे। अब है तीसरा जो है वो सेंटीमीटर में चेंज करना है, मिलीमीटर में है तो एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं। इन सभी को हमें दस से डिवाइड करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो फर्स्ट है इसमें फाइव पैसे चेंज करना है तो पाँच बटे सौ। अब नीचे दो जीरो हैं तो ऊपर दो डिजिट के बाद डेसिमल आएगा। पाँच एक डिजिट है, दूसरी हमने ज़ीरो लगा दी, यहाँ पे डेसिमल हो गया, डेसिमल के बाद एक ज़ीरो लगा देते हैं तो इतने रुपए हो गए हमारे पास ये। सेकंड पार्ट भी इसी प्रकार से है, सेवेंटी फाइव पैसे है ये, रुपये में चेंज करेंगे तो सेवेंटी फाइव बाई हंड्रेड, यहाँ पे भी डेसिमल यूज़ हो जाएगा दो डिजिट के बाद ये रुपया हो गया। यहाँ लिख भी देता हूँ मैं, एक रुपये के अंदर one rupees is equal to है हंड्रेड पैसे, हंड्रेड पैसे के इक्वल होता है वो। तो ये यूज़ करना है इसमें, सभी को हंड्रेड से डिवाइड करना है, वेरी सिंपल है। ट्वेंटी पैसे हैं, ट्वेंटी पैसे तो ट्वेंटी बाई हंड्रेड, तो डेसिमल दो के बाद डेसिमल यहाँ पे इसमें दो अक्षर पहले ही हैं तो इतने रुपये हो गए हमारे पास ये। फोर पार्ट भी इसी प्रकार से है, पचास रुपये, अब की बारी जो है वो पचास रुपये दे रखा उसने, नब्बे पैसे हैं तो पचास को हम ऐसे के ऐसे रखेंगे, नब्बे जो पैसे हैं नब्बे बटे सौ करते हैं, यहाँ पे डेसिमल हो जाएगा तो ये पचास दशमलव नौ जीरो इतने रुपये, ये रुपये पहले ही हैं, ये पैसे थे तो बटे में सौ कर दें, यहाँ पे डेसिमल यूज हो गया इसके अंदर। अगला पार्ट है इसमें सात सौ पच्चीस पैसे हैं, तो सात सौ पच्चीस बटे सौ, तो डिवाइड करेंगे तो डेसिमल टू के बाद आ जाएगा सेवन पॉइंट टू फाइव इतने रुपये, रुपीज हो जाता है ये। तो ये पार्ट थे इसमें। क्वेश्चन नंबर जो सेकंड है इसके अंदर हमने एक्सप्रेस करना है as metre using decimal, using decimal. तो जो डेसिमल है वो यूज़ करके पंद्रह सेंटीमीटर है, तो पंद्रह सेंटीमीटर तो पंद्रह बटे सौ, तो डेसिमल दो के बाद आ जाएगा इतने मीटर। यहाँ लिखता हूँ मैं एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ये सौ से डिवाइड करेंगे सभी को। सेकंड पार्ट में भी इसी प्रकार से है, छः सेंटीमीटर है तो छः बटे सौ। अब दो डिजिट बनाने हैं ऊपर तो सिक्स से पहले ज़ीरो लगा दी, यहाँ पे डेसिमल ज़ीरो इतने मीटर। थर्ड पार्ट भी इसी प्रकार से है। थर्ड पार्ट में दिया उसने दो मीटर फोर्टी फाइव सेंटीमीटर। अब ये तो मीटर सही पहले ही है, तो इसको लिखेंगे हम दो को आगे लिख देते हैं फोर्टी फाइव बाई हंड्रेड। सही, यहाँ पे जमा का निशान भी लगा सकते हैं या इसको बोलते हैं हम दो से ही पैंतालीस बटे सौ। तो डेसिमल यहाँ यूज हो जाएगा two point four five metre. तो ये आंसर होगा इसका। फोर पार्ट भी इसी प्रकार से है, नौ मीटर और सेवन सेंटीमीटर है। अब इसमें देखो नौ सात बटे सौ करते हैं। अब यहाँ पे दो डिजिट होने चाहिए तो नौ को ऐसे डेसिमल लगा के जीरो सेवन इतने मीटर होता है। इसको nine added seven by hundred यानी कि नौ से ही सात बटे सौ बोलते हैं हम इसको। सही का अर्थ होता है जमा में, तो जमा का निशान यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं हम इसके अंदर। अगला पार्ट है इसमें, तो ये चार सौ उन्नीस सेंटीमीटर है, तो चार सौ उन्नीस बटे सौ दशमलव वही टू डिजिट के बाद इतने मीटर। तीसरा क्वेश्चन है इसमें, क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसके अंदर इस प्रकार से है, express as centimetre using decimal. इसके अंदर डेसिमल यूज करके हमने सेंटीमीटर में चेंज करना है। अब यहाँ पे फाइव मिलीमीटर है, अब लिखता हूँ मैं एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं, तो पाँच बटे दस, नीचे एक जीरो है तो एक डिजिट के बाद पाँच अकेला डिजिट है तो यहीं पर डेसिमल आ जाएगा इतने सेंटीमीटर। सेकंड पार्ट भी इसी प्रकार से होगा। यहाँ पे दिया उसने साठ मिलीमीटर तो साठ बटे दस, तो ज़ीरो को जी काट सकते हैं हम यहाँ से, तो six point zero centimetre. Six के बाद पॉइंट और पॉइंट के बाद ज़ीरो होती है तो उसको हटा देते हैं, इसको हम छः सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। तीसरा जो है वो है इसमें नौ सेंटीमीटर आठ मिलीमीटर, तो नौ सेंटीमीटर तो पहले ही है, आठ बटे दस, तो यहाँ पे डेसिमल यूज़ कर देंगे नौ दशमलव आठ सेंटीमीटर। चौथा पार्ट भी इसी प्रकार से ninety three, ninety three by ten, तो नाइन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये सारे के सारे, सिंपल है। क्वेश्चन नंबर फोर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है एक्सप्रेस एज किलोमीटर। अब किलोमीटर में चेंज करना है यूजिंग डेसिमल, डेसिमल यूज करके किलोमीटर में। फर्स्ट है इसमें आठ मीटर। अब लिखता हूँ मैं एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं, तो ये याद करने आपने। तो यहाँ लिखेंगे हम आठ बटे हज़ार। अब नीचे तीन जीरो है इसमें, तो तीन डिजिट होने चाहिए। आठ एक हो गया, दो जीरो और लगाएंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे डेसिमल आएगा इतने किलोमीटर। सेकंड पार्ट लेते हैं इसी का। सेकंड पार्ट है इसमें एटी एट मीटर, तो एटी एट बाई थाउजेंड, एक हज़ार। तीन डिजिट बनाने हैं तो एक ज़ीरो और लगा लेते हैं पहले तीन डिजिट, यहाँ पे डेसिमल इतने किलोमीटर हो गया हमारे पास। थर्ड पार्ट है इसका आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी मीटर है, तो आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी बटे वन थाउजेंड, यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा eight point eight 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 इतने किलोमीटर। थर्ड पार्ट है इसमें सत्तर किलोमीटर और पाँच मीटर। अब इसको लिख सकते हैं हम सत्तर सही पाँच बटे हज़ार, तो सत्तर एज it is decimal यहीं से शुरू हो जाएगा। पाँच के हमने तीन अक्षर और लगाने हैं तो पाँच पहले है तो दो जीरो और लगा देंगे, तो इतने किलोमीटर हो गया इसके अंदर। तो ये पार्ट थे इसके अंदर भाई। Question number five, express as kilogram, KG kilogram using डेसिमल्स, डेसिमल यूज़ करके। फर्स्ट है इसमें टू ग्राम। अब एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम होते हैं तो ये ग्राम दे रखा है उसने, तो टू बाई वन थाउजेंड, तो टू थ्री डिजिट होने चाहिए, नीचे थ्री जीरो है तो यहाँ पे डेसिमल हो गया इसके अंदर, तो ये किलोग्राम हो गया इतने। सेकंड पार्ट लेते हैं इसी में, सेकंड पार्ट है इसमें सौ ग्राम है, तो सौ बटे सौ है, ये हज़ार हो गया था, सौ बटे हज़ार। अब तीन डिजिट के बाद, तो तीन डिजिट पहले ही है ऊपर, तो डेसिमल यहाँ पे ज़ीरो लगा देते पहले इतने किलोग्राम। थर्ड पार्ट भी इसमें तीन हज़ार सात सौ पचास ग्राम है, तीन हज़ार सात सौ पचास बटे वन थाउजेंड, तो तीन डिजिट के बाद सेवन फाइव ज़ीरो इतने किलोग्राम। अगला लेते हैं इसमें फोर पार्ट है पाँच किलोग्राम और आठ ग्राम, तो ये किलोग्राम पहले है तो इसको पाँच से ही आठ बटे जो ग्राम है ना उस उसके बटे में करना हमने हज़ार। पाँच किलोग्राम तो पहले ही है, इसके अंदर कुछ नहीं करना, इसको सीधा लिखना। अब यहाँ पे तीन डिजिट होने चाहिए, तो आठ आठ से पहले दो ज़ीरो लगा दी, यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा पाँच इतने किलोग्राम। तो next twenty kilogram, twenty six kilogram और फिफ्टी ग्राम ये, तो twenty six added fifty by thousand, तो तीन तीन डिजिट के बाद डेसिमल आएगा, twenty six as it is, तो ये पचास है तो एक ज़ीरो और लगाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे डेसिमल हो गया इतने किलोग्राम। तो इस प्रकार से हम बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। अगला पॉइंट लेते हैं इसमें छः हज़ार सात सौ अस्सी ग्राम है, तो छः हज़ार सात सौ अस्सी बटे वन थाउजेंड, तो six point seven eight zero kilogram. अगला पार्ट लेते हैं इसका लास्ट, ट्वेंटी किलोग्राम और ट्वेंटी ग्राम, तो ट्वेंटी सीधा लिखेंगे, ट्वेंटी जो ग्राम है उसके बटे में वन थाउजेंड, तो ट्वेंटी, अब यहाँ पे ट्वेंटी के थ्री डिजिट बनाने तो यहाँ पे ज़ीरो लगाएंगे पहले, ज़ीरो और यहाँ पे डेसिमल इतने ग्राम। तो ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होगी। Thank you. जय हिंद, जय भारत।